इनकों करते हैं अपने introduction ले लिया है अब अपन इस चैटर के अंदर से इसलते हैं और जो पहला अपनने लिखा था इंदर सब्सक्री आपन सीखेंगे cell क्या होता है तो cell device है वो क्या चीज है और इसके ताइफ क्या है बेसिक सायद 2-4 मिंट में अपने बाद समझ वाजाएगी लेकिर ये बाद समझ नहीं आई तो बार बहुत जा दिक्का दोने रहता है इसमें तो सायल क्या है आपन ऊपन नसी चेव्टर मसे बाद करता हो कि लेक्टरिकर अपन पास जो भी बैटरी आम् vista का में रही है हर बैटरी में कुछ chemical बरे हुए वो chemical आपस में reaction करते हैं और reaction के थुर आपको electricity प्रोवाइड होती है जिस device में आपको काम में लेने है पर्टिकुलर वर्ट डिर्टी और बात करता हूं इदि electrical energy chemical energy convert करना तो कुछ reactions ऐसी होती है जो nature में अपना आप नहीं होती है उनको forcefully करव आते हैं अपन लोग इसको नोन-spontaneous earth पते हैं अभी करी है अब उन reaction को करवाए कैसे जाता है simple सा तरीका है बीकर में जिसको reaction करवाना उनको एक बीकर में एक साथ रखो और reaction नहीं करना है तो क्या करो दो metal की road दो जो inert होनी चाहिए उसको क्या करो प्लक से दो बाइर से कणेक करो और फिर डिप कर दो क्या इसको करन्ट की जटके लगेंगे इस करन्ट की जटके क्या है इसका मतलब कि इसमें electrolysis होता है थी इतो बिचर रियक्षिन ही थी तो बिल्कुल सपना आपने कि एक एक्षिन अपन नहीं होने वाली थी वह हो तो दोनों काम जो आप chemical energy को electrical energy को chemical energy में यह समझ गया न मतलब क्या होता है electrical energy का chemical एक्षिन नहीं हो रही थी आप electricity प्रोवाइड करके उसे reaction करवा रहे हो तो दोनों काम के लिए डिवाइस थी है और जो device use आता है वो device that is cell इस device का क्या नम रखागी है? cell cell एक device से जो क्या गरता है? इन दोनों energy chemical और chemical energy और electrical energy इन दोनों के interconversion को समझाता है तो तरशा करते हैं देखते हैं तो cell के एक device है this is a device this is a device which used in interconversion interconversion of electrical energy and chemical energy basically device और कुछ नहीं है जो आपसे इन दोनों energy को interconvert करता है अब ये conversion दो तरह से होते हैं तो जो cell है वो भी दूर तरीका ही होगा type of cell writing साफ करने कोसिस कर रहा हूँ है चुलो तो type A cell के पहला electro chemical cell और दूसरा में जगह थोड़ के लिए रहा हूँ क्या conversion होगा और दूसरा है electrolyte cell तो आपको पता है इन दोनों energy का इंटर कनवर्जिन होगा तो जो electro chemical cell है electro chemical cell वो क्या करेगा chemical energy को electrical energy को जिसको अपन बैटरी बोलते हैं सोरी खाली energy लिए रहे हैं यह देखना है इलेक्ट्रिक लेन है और यह क्या कर रहा है कि अब करेंट पास करोगे मदलब इलेक्ट्रिक लेनर्जी आप दोगे जिसको यह chemical reaction में perform करवाएगा तो इसका मदलब chemical energy करेगा टोड़ा चोटा है और यह थोटा सा वीडियो बड़ी बात आयोगा इतने रही वीडियो ही है लेकों चोटी से बात हैं कि cell क्या होता है इसके type क्या होता है ? अब सोचो जार की 60% इसा और क्यों होता है तब तक मज़ा नहीं है TH西O perder में थोड़ा वीडियो आप लेक्ट्रो केमिकल सने के बारो बहुत कुछ चर्चा करेंगे तो बेसिक बात थी जरूरी थी इसलिए इसमें अपने एक अलगी वीडियो ने इस चीज लिए कि लिए कि लेक्ट्र लाइटिक सेल, लेक्ट्र केमिकल सेल क्या है और और नोल में डिफ्रेंस क्या है और कौन सी एनेर्जियो कि इस तरह सी आप आपको कोई भी डाउट है तो नीजे डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दिया हुआ है और उस पर अपना डाउट रूम पे जाए ग्रूप पे जाए और जैसे भी डाउट है प्लीज आप पूछें आपके लिए फैसलिटी दी गई है और सेर करना ना हुई ले आप ल